चलिए शुरू करते हैं। देखिए, तो PRACTIAL CHEMISTRY में जो सिलेबस अपडेट हुआ है वो तीनों पोर्शन में अपडेट हुआ है। PHYSICAL CHEMISTRY में भी अपडेट हुआ है, ऑर्गेनिक में वैसे मोस्टली पहले से था ही, और इनऑर्गेनिक में अपडेट हुआ है। तो जैसे जैसे टेस्ट सीरीज का सिलेबस है, टेस्ट सीरीज के सिलेबस में जैसे जैसे टॉपिक मेंशन है उसी सीक्वेंस में क्लास में भी हम लोग वो टॉपिक पढ़ रहे हैं, पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो इसलिए अभी आपको अभी अपना जो रिसेंट टेस्ट है उसमें ये वाला पार्ट आने वाला है, तो पहले हम ये वाला डिस्कस कर रहे हैं, तो इसलिए इसका आपको क्वेश्चन बैंक डिस्ट्रीब्यूट करवाया। इस मतलब आपको तीन क्वेश्चन बैंक मिलेंगे, हर किसी के सेपरेट सेपरेट, हर किसी के सेपरेट सेपरेट। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप ये सोच रहे हो कि इतने ही में कवर तो नहीं हो गया सारा, है ना। तो आपको ये PHYSICAL CHEMISTRY वाला क्वेश्चन बैंक मिला है, उस तरह से ऑर्गेनिक का सेपरेट, इसका सेपरेट, ठीक है ना। ओके, तो हम लोग ये वाला स्टार्ट करने वाले हैं, प्रैक्टिकल्स इन PHYSICAL CHEMISTRY, ठीक है। मैं सब चीज बेसिक से बताऊँगा क्योंकि कई बच्चे तो प्रैक्टिकल किए भी नहीं होंगे, तो उनको बेसिक टर्म वगैरह भी कुछ कुछ नहीं पता होगा, तो मैं कोशिश करूँगा कि सारा बेसिक पार्ट कवर करते चल। फिर सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे TITRATION। TITRATION, ठीक है। जो TITRATION होता है, जो हमें पढ़ना है TITRATION, वो दो तरह के TITRATION पढ़ने हैं। ACID BASE TITRATION, थोड़ा शांत रहो, है ना, ACID BASE TITRATION और एक रिडॉक्स TITRATION, एक रिडॉक्स TITRATION, ठीक है। ACID BASE TITRATION और एक रिडॉक्स TITRATION। तो ACID BASE TITRATION चार तरह के होंगे, क्योंकि हमारे पास एसिड कैसा हो सकता है, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड, बहुत आराम आराम से चलेगा। और बेस कैसा हो सकता है, वीक बेस और स्ट्रॉन्ग बेस। तो कुल अगर आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनाएँगे तो चार बनेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड का वीक बेस या स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, वैसी वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस या वीक बेस के साथ, ठीक है। तो ये कितने तरह के हमें पढ़ने हैं, चार टाइप।
ठीक है जी। और रिडॉक्स टाइट्रेशन, प्लीज बात नहीं करो, ये तो होने को तो बहुत तरह के हो सकते हैं, लेकिन हमारा जो कोर्स में है उस पे बात कर लेते हैं। KMnO4 और ऑक्सैलिक एसिड के साथ है। किसके साथ? OXALIC acid. तो ऑक्सैलिक एसिड का जो क्रिस्टल होता है, ये तो फॉर्मूला हो गया ऑक्सैलिक एसिड का, C double O H C double O, तो इसी को हमने लिख दिया H two C two O four. लेकिन ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर का होता है, तो इसका जो क्रिस्टल होता है दो water of molecule as a crystallization रखता है। इसका फॉर्मूला ऐसा ही हमें याद रखना है, मतलब लैब में जो हम करते हैं तो उसका, इसका जब हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन तैयार करते हैं तो इसके क्रिस्टल ऐड करेंगे, है ना, तो ये इसके साथ ऑलरेडी ट्वाइस एच टू होगा, मतलब इसके मोल्स निकालेंगे तो given mass upon molar mass में पूरा कवर करेंगे। तो इसका जब आप पूरे का मोलर मास निकालोगे तो 126 आता है। तो एक तो टाइट्रेशन अपने को KMnO4 और H two C two O four का करना है, और दूसरा जो सिलेबस में अपडेट हुआ उसकी बात कर रहे हैं हम, KMnO4 का मोहर सॉल्ट के साथ। किसके साथ? मोहर सॉल्ट के साथ। दो हो गया टाइट्रेशन, ठीक है। तो टाइट्रेशन में ये दो पार्ट है, पहले टाइट्रेशन कवर करेंगे, उसके बाद केमिकल काइनेटिक्स में एक ऐड हुआ है एच टू ओ टू और आई माइनस का रिएक्शन का रेट स्टडी करना, और इंथेल, आयनिक इसमें थर्मोकेमिस्ट्री में सी यू एस ओ फोर का इंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, वो अलग ही लेक्चर में ही कवर हो जाता है। और एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन वो भी हमने लेक्चर में ही कवर कर लिया है, बट मैं एक बार यहाँ भी बता दूँगा जिससे प्रैक्टिकल का पूरा सेक्शन आपके पास नोट्स में सेपरेट रहेगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। और एक लायोफोबिक लायोफिलिक सोल, तो इतना है अपना PHYSICAL का पार्ट। ये आ गया समझ में आपको। चलिए तो हम स्टार्ट करेंगे पहले ए पार्ट से, ACID BASE TITRATION। अब ACID BASE TITRATION या किसी भी टाइट्रेशन में कुछ कुछ, जैसे आपको हम लोग तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन का, ऐसा तो है नहीं कि स्कूल में गए लैब खाली कैसे होता है ये सीख रहे, हमें कंपटीशन क्रैक करना है, तो उसमें एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन कैसे रहेगा उसके हिसाब से अपने को लेक्चर करना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> जब भी टाइट्रेशन होगा तो एक चीज फ्लास्क में लिया जाता है, इसको बोलते हैं कोनिकल फ्लास्क। क्या बोलते हैं? कोनिकल फ्लास्क। या हम बीकर में ले सकते हैं, फ्लास्क या बीकर। और इसमें हम ब्यूरेट के through drop by drop add करते हैं। ये नैरो जैसा थोड़ा होता है, ये हमारा ब्यूरेट है।
ठीक है जी। इसमें जो सॉल्यूशन हम ऐड करेंगे, जो चीज ऐड करेंगे, ठीक है, इसको हम बोलते हैं टाइट्रेंट। क्या बोलते हैं? टाइट्रेंट। मतलब मैं चारों एक एक चीज आपको बता दूं, और इसके अंदर जो पहले से पड़ा हुआ है उसको बोलते हैं टाइट्रेंट या एनालाइट, जिसको आप एनालाइज करना चाहते हैं, ठीक है। अब एसिड का अपना कोई कलर नहीं है, एचसीएल का सॉल्यूशन का क्या कलर? कलरलेस। NaOH के सॉल्यूशन का क्या कलर है? कलरलेस। अब मान लीजिए इसके अंदर एचसीएल है, उसका कुछ वॉल्यूम होगा, उसका कुछ मोलारिटी होगा, तो अंदर जो भी होगा ना उसका क्या होगा? वॉल्यूम होगा, मोलारिटी होगा। मैं इधर वाले को वन लिख देता हूं, और, और इसका क्या होगा? वॉल्यूम होगा, कॉमा देके, ठीक है। और ये जब हम यहाँ से ड्रॉप बाय ड्रॉप डालेंगे, इसका हमें कंसंट्रेशन नहीं पता है, इसका हमें कंसंट्रेशन पता नहीं है, ठीक है। तो इसका नहीं है पता, बट कुछ तो होगा ना, वो हमने लिख दिया एम टू, ठीक है। और ड्रॉप से कितना वॉल्यूम आपने डाला वो तो रीडिंग से अपने को पता चल जाएगा, इसमें कैलिब्रेशन किया हुआ रहता है, इसमें मार्किंग किया हुआ रहता है। तो ये वॉल्यूम, तो हम लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगाते हैं। जब एसिड अंदर पड़ा हुआ एसिड बेस से पूरी तरह क्या हो जाए, न्यूट्रलाइज है, पूरी तरह क्या हो जाए, उसको हम बोलते हैं इक्विवेलेंस पॉइंट। क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंस पॉइंट आने पर भी ब्यूरेट में जो चीज है उसका एक से दो ड्रॉप और डालना होता है, एक से दो ड्रॉप और डालना होता है। अब क्यों डालते हैं उसको समझते हैं। जैसे अपने पास पहले सपोज एसिड है और बाहर से क्या डाल रहा है, बेस। तो एसिड का अपना कोई कलर नहीं, बेस का अपना कोई कलर नहीं। अपने को फिजिकली आंखों से कैसे पता चलेगा कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया है? क्योंकि एसिड का तो कोई कलर नहीं है, जो बेस डाले उसका भी कोई कलर नहीं है, तो कैसे पता चलेगा? तो हम उसके लिए क्या करते हैं, इसमें पहले से कोई अलग से सहयोगी कंपाउंड डाल देंगे जिसे इंडिकेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? ठीक है, क्या कहते हैं? इंडिकेटर। वो क्या करेगा, उसका अपना एक कैरेक्टरिस्टिक कलर होता है, एसिडिक मीडियम में अलग, बेसिक में अलग, हो सकता है किसी मीडियम में कलरलेस भी हो, ठीक है। हमें तो उस मीडियम की तरफ स्विच करना होगा जिसमें कि उसका अपना एक खास कलर हो। खैर, इंडिकेटर का अपना क्या होता है, कलर। तो जो और इंडिकेटर क्या होते हैं, तो वीक एसिड या वीक बेस होते हैं। क्या होते हैं? ऑर्गेनिक वाले होते हैं। तो इंडिकेटर क्या है? ऑर्गेनिक, वीक एसिड और वीक बेस, ठीक है। सब चीज लिख देंगे, पहले समझते चलते। तो क्या है, चूंकि वो वीक एसिड वीक बेस है, तो यूजुअली जब आप ब्यूरेट से चीजें जब डाल रहे हो, मान लो पहले से एसिड है और उधर उधर से क्या डालो आप, बेस डालो, तो जो बेस है पहले इधर वाले एसिड से रिएक्शन करेगा, अभी इंडिकेटर से नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। क्या आ गया?
अभी तो कलर वलर कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन जैसी फर्दर एक दो ड्रॉप और डाल देंगे तो इंडिकेटर से रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा। इंडिकेटर से रिएक्शन तो वो अपना एक कलर चेंज करेगा, क्योंकि इंडिकेटर अगर एसिड है मान लीजिए, क्या है, तो बाहर से मैंने डाला बेस, तो इंडिकेटर रिएक्शन करेगा कि नहीं करेगा? तो अपना एसिड वाले फॉर्म से कौन से फॉर्म में जाएगा, आयन वाले फॉर्म में जाएगा, मतलब कंजुगेट बेस वाले फॉर्म में जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? उसमें उसका कुछ खास कलर था, अपने को कलर दिख जाएगा, हम समझ जाएँगे कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ चुका था, हमने एक दो पॉइंट और ऐड किया, एक दो ड्रॉप और ऐड किया, तो जब कलर चेंज हुआ वो इक्विवेलेंस पॉइंट पर हुआ कि उसे एक, एक ड्रॉप डालने के बाद हुआ, उसे बोलते हैं एंड पॉइंट। क्या बोलते हैं? एंड पॉइंट और इक्विवेलेंस पॉइंट में थोड़ा सा अंतर है। इक्विवेलेंस पॉइंट तो ये है कि theoretically number of gram equivalent of इसका बराबर number of gram equivalent of उसका, लेकिन एग्जैक्टली इक्विवेलेंस पॉइंट कब आया अपने को कैसे पता चलेगा जब तक कि कलर चेंज ही ना हो। तो एक दो ड्रॉप इसलिए एक्स्ट्रा डाल देते, तो जैसे ही कलर चेंज हुआ हम समझ जाएँगे। ठीक है, इंडिकेटर अंदर भी पड़े हुए जो हम ऐड जो करते हैं इंडिकेटर, वो वीक एसिड वीक एसिड होते, वीक एसिड और वीक बेस होते हैं, और इंडिकेटर कितना क्वांटिटी में ऐड किया जाता है वह भी बहुत वन से टू ड्रॉप ही ऐड किए जाते हैं। कितने ऐड किए जाते हैं? ताकि बाहर से जब आप टाइट्रेशन कर रहे हैं तो मेनली इसमें रिएक्शन करे, और जब इक्विवेलेंस पॉइंट के बाद हमने एक दो ड्रॉप डाला, इंडिकेटर रिएक्ट कर गया, कलर चेंज हो गया। समझ में आ गया यहाँ तक? तो टाइट्रेंट क्या होता है और टाइट्रेंट क्या होता है, टाइट्रेंड क्या होता है, ये पता चल गया। इस पूरी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, टाइट्रेशन। तो जो कंप्लीट प्रोसेस है उसको क्या बोलते हैं, टाइट प्रोसेस को हम बोलते हैं टाइट्रेशन। यहां तक समझ में आ गया। इसमें ACID BASE TITRATION में ऑलरेडी हम क्या ऐड कर देते हैं, फ्यू ड्रॉप ऑफ इंडिकेटर। क्या ऐड कर देते हैं, इंडिकेटर, जनरली वन से टू ड्रॉप। ठीक है, इंडिकेटर क्या होता है, वीक ऑर्गेनिक एसिड या base. At equivalence point number of gram equivalent of tight analyte बराबर number of gram equivalent of titrant.
बच्चों लेकिन जब हम प्रैक्टिकल करते हैं तो तीन चार बार करते हैं, कोई भी थोड़ा बहुत तो आप जानते ही होंगे, उसके बाद रीडिंग एवरेज निकालते हैं, है ना। एक्चुअली इक्विवेलेंस पॉइंट के बाद हमें एक दो ड्रॉप तो डालना ही पड़ेगा, है कि नहीं। तो हम, हम लोग ऐसा तो नहीं करेंगे कि ऊपर से डाल रहे हैं और जो है हम यहाँ नीचे ध्यान दें कि डालते जा रहे हैं और इसके कलर चेंज पे ना हम ध्यान देंगे। किस पे ध्यान देंगे? तो फिर जैसे ध्यान देंगे और फिर ऐसे देखेंगे तो आपका रीडिंग में थोड़ा बहुत तो माइनर एरर आ सकता है ना, आ सकता है कि नहीं। सो यूजुअली रीडिंग हम लेते हैं एंड पॉइंट पे। किस पे लेते हैं? क्योंकि कलर तो एंड पॉइंट पे चेंज होगा। सो मैथमेटिकली कैलकुलेशन पर्पस से हम एंड पॉइंट पे भी ये लगाए होंगे तो बहुत माइनर एरर आया होगा। क्या आया होगा? समझ में आया कि नहीं? तो ये लगा सकते हैं also at end point, also at we usually apply at end point, ठीक है। बट थ्योरी, थ्योरी एक्चुअली ये हुआ, ठीक है, लगाते हैं प्रैक्टिकली एंड पॉइंट पे। ये लाइन समझ में आ गया, ये आ गया, क्लियर है पॉइंट। अब इंडिकेटर, हमें दो इंडिकेटर कोर्स में पढ़ने, METHYL ORANGE और PHENOLPHTHALEIN, दो ही कोर्स में पढ़ने, METHYL ORANGE और PHENOLPHTHALEIN। तो पहला PHENOLPHTHALEIN, PHENOLPHTHALEIN जो होता है हमारा वीक एसिड होता है, डब्ल्यू एस से चल जाएगा पता, वीक एसिड है। ये तो पहले ही बताया कि ऑर्गेनिक होते हैं सारे, वीक एसिड। PHENOLPHTHALEIN क्या है? वीक एसिड। इसको सिंपल फॉर्म में एच पी एच करके लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है? एच पी एच करके, एच पी एच, ये छोटा लिख, ठीक है, एच पी एच। ये अनआयोनाइज्ड फॉर्म है। कौन सा फॉर्म है? Unionised form. ये कलर, इसका कोई कलर नहीं है तो ये कलरलेस होता है। कैसा होता है? कलरलेस।
इसका मैं वैसे स्ट्रक्चर भी बताऊँगा, स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट नहीं है बट आपको समझ में आ जाए इसलिए इसका मैं स्ट्रक्चर भी बताऊँगा। अभी याद रखने के लिए थोड़ा सा बीच बीच में जुगाड़ बताएँगे आपको याद करने के लिए। ऐसे समझ लो फिनॉल, फिनॉल में कौन सा ग्रुप है? OH, है ना, तो ये एसिडिक फॉर्म है इसका। कौन सा फॉर्म है? तो जब हम इसमें बेस डालेंगे तो क्या हो जाएगा? आयोनाइज। तो उसको सिम, चूँकि स्ट्रक्चर इसका ड्रॉ करें काफी बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है, तो इसको शॉर्ट में लिखा जाता है एच पी एच। क्या लिखा जाता है? और ये एच इंडिकेट कर रहा है समझ लो एच प्लस को, ठीक है ना। तो ये इसका हो गया आयोनाइज्ड फॉर्म। कौन सा फॉर्म हो गया? आयोनाइज्ड फॉर्म। हालाँकि इसमें आयोनाइज्ड फॉर्म में रेजोनेंस वगैरह हम करेंगे। क्या करेंगे? रेजोनेंस वगैरह करेंगे। तो ये क्यूनाइड फॉर्म में चेंज होता है। किसमें चेंज होता है? क्वीनाइड, क्वीनोइड लिखते हैं। और ये एक तरह से बेंजीनॉइड फॉर्म होता है। क्या होता है? बेंजीनॉइड फॉर्म। मतलब इसमें जो भी रिंग मैं ड्रॉ करूँगा सब बेंजीन वाली रिंग होगी उसके अंदर, ठीक है। इसमें कुछ बेंजीन वाली होगी, कुछ क्विनोन बनता है तो उससे हम बोलते हैं क्विनोइड। इसका अपना कलर है, ठीक है। कलरलेस से पिंक कलर में चेंज होता है। कलरलेस से किसमें चेंज होता है? पिंक। और इस पे मान लीजिए एसिड डाल दिए, पहले से ये है, और इसमें अगर एसिड डाल देंगे तो कौन सा फॉर्म डोमिनेट करेगा? इधर वाला, सही है, ठीक है। तो इससे पता चलेगा एसिडिक फॉर्म में ये है और बेसिक फॉर्म में ये, ठीक है जी। और एसिडिक फॉर्म में इसका अपना कोई कलर नहीं है, बेसिक मीडियम में ही ये कलर चेंज करेगा। बेस डालेंगे तो बेस इससे रिएक्शन करेगा, फिर इसका अपना ये कलर है, ठीक है जी। स्ट्रक्चर जस्ट फॉर नॉलेज आप लिख लेना, बार बार इसको रिवाइज मत करना क्योंकि स्ट्रक्चर आएगा नहीं। स्ट्रक्चर पे ज्यादा फोकस करेंगे तो फिर आपको डर लगने लगेगा। एक बार ड्रॉ कर लेते हैं फिर भी। फिनोफ्थलीन के नाम में फिनॉल के बाद क्या आ रहा है? पीएच साइलेंट रहता है, थैलीन, है ना। तो थैलिक एसिड, थैलिक एनहाइड्राइड, ऐसा कुछ सुना है आपने? तो अभी आप मत ड्रॉ करना, पहले मैं पूरे अच्छे से समझा दूँगा फिर आप ड्रॉ करोगे, ठीक है। थैलिक एसिड क्या होता है? ऐसा कुछ होता है थैलिक एसिड, ठीक है। अब अगर ये OH यहां से, ये OH यहां से हटा दो और इनके एनहाइड्राइड बना दो तो इसको बोलते हैं थैलिक एनहाइड्राइड। और यहाँ NH लगा दो तो थैलीमाइड, वो गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन है, आगे पढ़ेंगे हम इसमें। तो अभी हम लेकिन क्या बनाने जा रहे हैं? फिनोफ्थलीन। क्या बनाने जा रहे हैं?
तो यहाँ तक ये पार्ट तो वैसे ही रहता है फिनोफ्थलीन में, सिर्फ ये वाला पार्ट आपको यहाँ पे सिर्फ कार्बन लिखना है। क्या लिखना है? अब वो डबल बॉन्ड वो हटा दिए मैंने, क्या हटा दिए? स्ट्रक्चर याद रखने के तरीके हैं, बट फिर भी मैंने ऊपर एक डिस्क्लेमर क्या बोला, स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट नहीं है, फील आ जाए एक बार अच्छे से समझ में आ जाए, इसलिए मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है ना? बोलो ठीक है। तो यहाँ पे आपको फिनॉल ग्रुप लगा देने हैं। कौन से ग्रुप लगा देने हैं? Double single double single double, ये पूरा यहां तक है क्योंकि टेढ़ा मुझे बनाना पड़ रहा है ना। <clears throat> यहां भी एक तरह से क्या बना देने हैं आपको, फिनॉल। इसीलिए उसको शॉर्ट में क्या लिखा गया है, एच पी एच। क्या लिखा गया है? और जब इसमें हम बेस डाल देते, क्या डालते हैं, बेस, तो बेस इस H plus को ले लेगा, इस H plus को भी ले लेगा, ठीक है। तो बेस वाला जो मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करूंगा, पहले समझ लीजिएगा आप, तभी आप ड्रॉ करिएगा। इसे तो मैं ऐसे ही लिखूंगा, पहले मैं पूरा समझाऊंगा, फिर आप उतारने पर ध्यान देना। आप उतारोगे क्योंकि फिर गड़बड़ हो जाएगा। अभी मैं इस स्ट्रक्चर को दोबारा ही लिख रहा हूं क्योंकि इसमें एक दो स्टेप है, तो वो समझना होगा आपको। यहां अभी मैंने O माइनस लिखा, आप मत उतारना प्लीज जब तक मैं ना कहूं। यहां भी O माइनस लिखा, अभी वही चीज खाली H प्लस हटा के लिखा है। यहां तक सही है, यहां तक सही है, यहां तक सही है। अब क्या होता है कि ये करा रेजोनेंस, लोन पेयर किस में गया, पाई में, पाई किस में गया, लोन, फिर वो पाई में, और फिर आपको क्या करना है, यहां क्या आ जाएगा बोलो, माइनस, क्या आ जाएगा। तो यहां हमें प्लस चाहिए तो इसको ब्रेक कर देना, इसको क्या कर देना है, ब्रेक। तो बुक में क्या होता है, ये ऑलरेडी ब्रेक किया हुआ रहता है। तो यहां क्या आ गया बोलो, माइनस, यहां क्या है बोलो, आइए प्लस माइनस बॉन्ड। तो ये मैंने जब बॉन्ड बना दिए तो प्लस यहां आ गया ना, और फिर ये प्लस माइनस क्या हो जाएंगे, बॉन्ड बन जाएंगे। बोलिए क्या बन जाएंगे, बॉन्ड। तो यहाँ प्लस आ गए होंगे और फिर ये प्लस माइनस क्या बन जाएंगे, बॉन्ड।
ठीक है। अब इन दोनों के बीच भी आपसी रेजोनेंस हो रहा होता है, इनके बीच भी आपसी रेजोनेंस हो रहा है। ये वाला लोन पेयर बोलो पाई में, पाई, हाँ मतलब ये तो खैर यहाँ शिफ्ट हो रहा है बॉन्ड में, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, यानी ये आपस में क्या है, इंटर कन्वर्टेबल है, मतलब दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। इसी को शॉर्ट में लिखा जाता है पीएच माइनस। ऐसा नहीं कि फिनाइल है ये, बट इसमें सारे बेंजीन रिंग दिखाई दे रहे हैं आपको, जो जो बेंजीन वाला है, इसको बोलते हैं क्यूनॉइड फॉर्म। क्या बोलते हैं? इसकी वजह से तो वो हो गया आपका बेंजीनॉइड फॉर्म, ये हो गया क्यूनॉइड फॉर्म, वो है कलरलेस, ये है कलर। समझ में आया? तो <clears throat> मेरा ख्याल है इसे अगर उतारता है तो ठीक है, नहीं तो मैं रिकॉर्डिंग तो शेयर करूंगा, बाद में उतार लेना, क्योंकि फिर यही पे समय ज्यादा वेस्ट हो जाएगा। इतना सा जगह छोड़ दो आप, ठीक है, वो तसल्ली से, क्योंकि उतारना पड़ेगा आपको ये डायग्राम। अब उतार सकते हो तो फटाफट उतारो, ठीक है। आगे एग्जाम में कभी ऐसे स्ट्रक्चर नहीं लिखा होगा, हमने समझाने के लिए जैसे क्वेश्चन बैंक आपको दिया है तो लगभग सभी क्वेश्चन को उसमें सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, तो सॉल्यूशन में तो डिटेल स्ट्रक्चर वगैरह सब बना हुआ है, ठीक है। तो ये है कलरलेस और ये है कलर। अब मुझे ये बताओ बच्चों, ये बताओ, ये है वीक एसिड और ये उसी का है कंजुगेट बेस। प्लीज ध्यान सुनेगा, जब ये इससे रिएक्शन कर रहा होगा, जब ये इससे रिएक्शन कर रहा होगा तो कुछ आप स्लोली स्लोली ना ब्यूरेट से डाल दो, एक के साथ ऐसे थोड़े ना कि डाल देते हैं। तो वीक एसिड कुछ बचा होगा और कुछ ये बनेगा, मतलब there will be equilibrium. So in that process weak acid ये बचा होगा, बोलो हाँ, और ये कुछ बना, तो in that moment the mixture will act as a buffer, mixture will act as a, so buffer का पीएच का क्या होता है, रेंज क्या होता है। तो जो फिनोफ्थलीन है यह कलर कब शो कर रहा है बताओ, कलर कौन सा है इसका, पिंक। पिंक कलर कब शो कर रहा है, कौन से मीडियम में, एसिडिक की बेसिक? बेसिक में शो कर रहा है। तो बेसिक वाले का पीएच कितना होता है, सात या सात से ज्यादा, सात से ज्यादा होता है, कितना होता है? तो इसीलिए फिनोफ्थलीन का working pH range, working pH range of phenolphthalein, phenolphthalein क्या होना चाहिए? जिस वही होना चाहिए जिसमें कि ये कलर दिखाई दे, यानी बेसिक वाला जोन। अरे बोलोगे जब तो समझ में आएगा। तो कलर पीएच इसका वर्किंग रेंज सात होना चाहिए, सात से ज्यादा, सात से ज्यादा। अब पीएच जो है इंडिकेट, ये एक्ट एज ए इंडिकेटर, तो इंडिकेटर का पीएच का, एसिडिक इंडिकेटर का पीएच का फॉर्मूला है, आयनिक इक्विलिब्रियम में पढ़ा होगा आपने, पीएच बराबर P K plus log salt upon acid, ये वाला पार्ट अपॉन ये वाला पार्ट, यस और नो। तो इसका रेंज होता है, एक फिक्स पीएच नहीं होता, क्या होता है? रेंज। इसलिए हमने शब्द क्या प्रयोग किया, वर्किंग पीएच रेंज। यहां तक समझ में आ गया। मैंने आपको बताया था कि पीएच रेंज जो होता है बफर के लिए पीके प्लस माइनस वन, पीके प्लस माइनस वन, वो तो मिनिमम और मैक्सिमम लिखा हुआ है, माइनस वन और प्लस वन। यूजुअली उससे पहले ही हम इंडिकेटर यूज करते हैं। तो working pH range of phenolphthalein सात होना चाहिए, सात से ज्यादा होना चाहिए, बहुत बढ़िया। अब कितना होगा ये फिनोफ्थलीन के पी के ए से डिसाइड होगा, किससे डिसाइड होगा, किससे डिसाइड होगा? तो उसके पी के याद करने से ज्यादा अच्छा होता है कि हम इसके पीएच रेंज याद कर लें। क्या याद कर लें? तो ये 8.2 से 10.2 के बीच काम करता है। किसके बीच काम करता है? यही पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है एमसीक्यू के पर्पज से, जो हम इसी को आगे कनेक्ट होगा ये कहानी, ये कहानी आगे क्या होगा? कनेक्ट। ये कहानी आगे क्या होगा? कनेक्ट। क्योंकि आप पहले कभी प्रैक्टिकल कई बच्चे नहीं किए हैं, तो मैं अपने आप ही आराम आराम से बता रहा हूं। तो आ, मुझे पता है ना कि कौन सा आ, बात जो है, कौन सा कंसेप्ट है आगे लिंक होने वाला है, ठीक है। तो आपको हर बात ध्यान से सुनना है, ठीक है जी। तो ये इसका पीएच रेंज है, ये इसका पीएच रेंज। अब दूसरा इंडिकेटर हम देखेंगे METHYL ORANGE। क्या देखेंगे? ऑर्गेनिक में एक चीज पढ़ते हैं हम लोग अमीन्स वाले चैप्टर में, कपलिंग रिएक्शन। क्या पढ़ते हैं? कपलिंग रिएक्शन। क्या पढ़ते हैं? आ, थोड़ा सा मैं समझा भी देता हूं, देखिएगा ध्यान से। ये हमारा क्या है? एनिलीन। क्या है? डाईमिथाइल एनिलीन, मतलब एन एन डाईमिथाइल एनिलीन। चाहे एन एच टू लिखा हो, चाहे एन एच से एक अल्काइल लगा हो, चाहे एन से दो अल्काइल लगा हो, ऐसे वाले बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के साथ कपलिंग करते हैं। क्या करते हैं?
बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड ऐसा होता है N two plus C L minus, N two plus C L minus. Amines वाले चैप्टर में रिएक्शन दे रखा है, आगे पढ़ेंगे, और जो पढ़ रखे हैं वो सुन ले खाली। ये ऐसा है, ठीक है। तो इसमें कपलिंग में क्या होता है, अच्छा ये, ये मैं किसका स्ट्रक्चर समझाने जा रहा हूँ। अगर मुझे सिर्फ कपलिंग करना होगा तो फिर ऐसे ही कर दूँगा इसके साथ। जो METHYL ORANGE होता है उसमें बेंजीन डाइजोनियम ना होकर के यहाँ पे एक सल्फोनिक एसिड लिखे जरा, तो क्या होगा, S O three O H, O H, इसका ये सॉल्ट होता है। क्या होता है, O minus N A plus, ठीक है जी। और ये प्लस हटा दीजिए यहाँ से, और एक पाई बॉन्ड हटा दीजिए, और यहाँ से इसे ज्वाइंट कर दीजिए। यहाँ से इसे क्या कर दीजिए, ज्वाइंट। भाई नाइट्रोजन कितनी बॉन्ड बनाएगा, तीन। इसके पैरा पोजीशन पे कपलिंग होता है। किस पे होता है, ठीक है। ये METHYL ORANGE का स्ट्रक्चर है, ठीक है। कपलिंग वाली बात तो आगे जो बच्चे नहीं पढ़े अमीन्स वाले चैप्टर में आएगा, इसमें आएगा। अभी तो आपको क्या फोकस करना है कि ये होता है METHYL ORANGE। स्ट्रक्चर भी आपसे कोई पूछेगा नहीं, हम जो जो इंपॉर्टेंट है अपने आप बता देंगे कि इतना हमको ध्यान रखना है, ठीक है। आखिर मैं लिख रहा हूँ तो मैं थोड़ा समझा भी दे रहा हूँ, नहीं तो आपको आप कैसे लिख दिए, आपको कैसे याद है, है ना जी। तो हमने भी कई टेक्निक से याद कर रखा है, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ तक आया। तो ये जो इसका जो कलर होता है METHYL ORANGE का, येलो कलर होता है इस फॉर्म में। कौन सा कलर होता है ये, इसी को बोला जाता है अनआयोनाइज्ड फॉर्म, अनआयोनाइज्ड फॉर्म। हालाँकि इसमें पहले से आयन दिखाई दे रहा है, देखिए जब आप इसको, इसका एक्वस सॉल्यूशन तैयार करेंगे तो ये तो आयोनाइज्ड हो ही जाएगा। क्या हो जाएगा, आयोनाइज्ड। लेकिन METHYL ORANGE ओरिजिनली यही है ना, तो स्टार्टिंग में जो है उसी को हम बोलते हैं अनआयोनाइज्ड। और इस पूरे को शॉर्ट में ऐसे लिख देते एम ई ओ माइनस, ये वाला ओ माइनस पकड़ लेते हैं और इस पूरे को शॉर्ट में एम ई लिख देते हैं, ठीक है। क्या लिखते हैं, एम ई। तो एम ई वैसे तो मिथाइल ग्रुप होता है सी एच थ्री, बट यहाँ शॉर्ट में लिखा जाता है एम ई ओ माइनस, ठीक है जी। क्या लिखा जाता है, एम ई ओ माइनस, जैसे वहाँ लिखा था ना एच पी एच, तो इसे शॉर्ट में ऐसे लिखा जाता है। तो अपने लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है भाई, इतनी बड़ी रिएक्शन लिख के क्या लिख के हम समझ सकते हैं, एम ई ओ माइनस लिख के समझ सकते हैं, समझ गए ना। जैसे कैसे हम लोग एसिड को इन जनरल एच ए लिख देते, बेस को इन जनरल बी ओ एच लिख देते, लिख देते हैं। यहाँ तक आए समझ में। ये चूँकि ऑलरेडी इसके ऊपर माइनस है बच्चों, तो ये एसिडिक मीडियम में अपना कलर चेंज करता है। किसमें चेंज करता है, ठीक है। यहाँ एक्चुअली रेजोनेंस हो रहा है, क्या हो रहा है, देखिए हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बोलो हो रहा है, ठीक है। तो ये जो नाइट्रोजन पे माइनस आने वाला है, क्या आने वाला है, वहीं पे ये H प्लस जाएगा, वहीं पे ये H प्लस जाएगा। देखिए N पे क्या है बोलो, माइनस, वहाँ पे क्या जोड़ दिया, H प्लस, ठीक है। इस N पे क्या है बोलो, प्लस, और ये माइनस और ये प्लस, बॉन्ड बना दो, बना दिया, सॉरी फिर से माइनस और ये प्लस, बॉन्ड बना दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ आ गया प्लस, बोलो भाई, और ये माइनस, बॉन्ड बना दो, और नीचे वाला तो है ही, और ये लोन पेयर की वजह से यहाँ एक पाई बॉन्ड बन गया, ठीक है। थोड़ा सा इधर कर लेता हूं, और दो सी एच थ्री यही आप लगा दीजिए जो जैसे लगा है, बट यहाँ प्लस आएगा, ठीक है। स्ट्रक्चर बस इसलिए हम बता रहे हैं हर चीज की एक बार समझ में आ जाए, ठीक है, एक एक चीज। इसी को हम ऐसे लिखते हैं एम ई ओ एच शॉर्ट में, ठीक है ना। यानी ये जो पूरी रिएक्शन लिखी हुई है बच्चों, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं, इस पूरी रिएक्शन को, पूरे रिएक्शन को सिंपल वे में ऐसे लिखा जा सकता है। और बेसिक होता तो फिर इधर वाला फॉर्म डोमिनेट करता, ठीक है। येलो कलर है इसका, येलो कलर से ये ऑरेंज रेड या पिंकिश कलर का रेड होगा, मतलब रेड होगा, प्योर रेड ना और नहीं रहता है, ऑरेंज रेड या पिंकिश रेड, समझ गए। मतलब ऐसा नहीं कि पिंक याद रख लियो, पिंक नहीं है, रेड ही है, पिंकिश टच वाला रेड है, ठीक है ना, है रेड ही, पिंकिश ना भी लिखा होगा एग्जाम में तो चलेगा, रेड चाहिए लिखा होना, ठीक है। पिंक तो वो वाला है, कलरलेस से किसमें पिंक, और ये हम बोलेंगे येलो से रेड, ऑरेंज रेड या पिंकिश रेड। मतलब ये पार्ट जब भी आप रिवाइज करो तो इतने डिटेल इस वाले स्ट्रक्चर की नीड नहीं है, सिर्फ इतना से समझो। अब इसको एक बार पढ़ लेना तो इसको पढ़ के दिमाग में घूमेगा वो चीज कि अच्छा ये ऐसे होता है, ठीक है, इसलिए वो बताया है, उतना बड़ा स्ट्रक्चर नहीं पूछेगा आपने को, ठीक है।
अब ये बताइए, ये येलो कलर ज्यादा डीप होता है, इंटेंस गहरा, या लाल कलर? लाल कलर ज्यादा इंटेंसिटी है। तो हम आँखों से विजिबल चेंज कब नजर आता है? जब ये येलो से किसमें चेंज होगा? रेड। तो ये येलो से रेड कौन से मीडियम में चेंज हो रहा है? एसिडिक मीडियम में। किसमें चेंज हो रहा है? तो इसका वर्किंग पीएच रेंज क्या होना चाहिए? वर्किंग पीएच रेंज, एसिड का पीएच क्या होता है? सात से कम, तो इसका भी पीएच रेंज सात से कम होना चाहिए। कितना होना चाहिए? तो इसका जनरली वर्किंग पीएच होता है 3.2 से 4.5। कुछ किताब में 3.1 से 4.5 लिखा रहता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। 3.2 से 3.3.2 से 4.5, ये इसका क्या है? वर्किंग रेंज। यहां तक समझ में आ गया? ये चीज आपको याद रखना होगा, ठीक है। अब बच्चों nature of solution at equivalence point, nature of solution at equivalence point. अगर कोई स्ट्रॉन्ग एसिड को स्ट्रॉन्ग बेस के साथ न्यूट्रलाइजेशन करा रहा है, किसके साथ? तो स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के साथ जब न्यूट्रलाइजेशन होगा तो नेचर इसका, नेचर इसका क्या होगा? न्यूट्रल होगा। क्या होगा बेटा? क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड मान लो एचसीएल है और उसको एनएओएच से ट्रीटमेंट कराया तो इक्विवेलेंस पॉइंट पे जितना एचसीएल से H plus मिला उतना ही एनएओएच से OH माइनस मिलना चाहिए। इक्विवेलेंस पॉइंट का मतलब ये है। तो क्या बन गया? NaCl। और NaCl क्या है? स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट है, तो उसका पीएच सात होता है, न्यूट्रल। ये लाइन समझ में आया? बोलो भैया सात। लेकिन पीएच रेंज, इसका जो पीएच रेंज है भाई, इक्विवेलेंस पॉइंट कब आएगा? इक्विवेलेंस पॉइंट जब आया, जब आया हमें कैसे पता चला कब आया? तो हम उसके अंदर क्या डाले हुए हैं? इंडिकेटर। क्या डाले हुए हैं? इंडिकेटर अपना कलर चेंज करेगा, इंडिकेटर अपना कलर चेंज करेगा। आप ध्यान समझना है बच्चों, जब स्ट्रॉन्ग एसिड है पहले से अंदर, पहले से आप बाहर से, ये प्रोसेस ध्यान समझिएगा, बाहर से आप ब्यूरेट के थ्रू क्या डाल रहे हो, स्ट्रॉन्ग बेस, उदाहरण के तौर पे HCl डाला क्या, NaOH। Please यही पे ध्यान समझना है। शुरुआत में इसका पीएच जब ये मैंने कुछ डाला ही नहीं तो जनरली पीएच क्या होगा, सात से नीचे, बोलो भाई। फिर जैसे जैसे NaH डालते जाओगे, बेस डाल रहे हो तो पीएच बढ़ेगा, सात से पहले कम होता है, ठीक है। एक दो तीन कितना होगा वो डिपेंड करेगा कि आपने स्ट्रॉन्ग एसिड की कंसंट्रेशन कितनी ली है। हाँ या ना बोलो, होगा तो लेकिन कम, अरे बोलो होगा तो कम, लेकिन जैसी आप बेस डालोगे पीएच बढ़ेगा बढ़ेगा, न्यूट्रल पॉइंट पे कितना आया, सेवन। फिर भी अगर आप बेस के एक दो बूंद और डालोगे तो सात से ऊपर चला जाएगा पीएच, क्योंकि मैंने बोला था ना एक दो ड्रॉप तो डालना ही पड़ता है, तो सात ही पे रहेगा रुका हुआ कि ऊपर को जाएगा, ऊपर को जाएगा ना। तो इसी दौरान ये जब पूरी यात्रा मैंने समझाई, इसी दौरान अगर अपना इंडिकेटर कलर चेंज करे तो हम सेंस कर लेंगे कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस वाला टाइट्रेशन, ठीक है। तो इसलिए इसका पीएच रेंज जो होता है, न्यूट्रल पॉइंट कितना है बोलो, सात। अच्छा ये तो मैंने समझाया जब पहले से क्या है स्ट्रॉन्ग एसिड, बाहर से क्या डाले, ऐसा भी हो सकता है नीचे हो स्ट्रॉन्ग बेस, बाहर से क्या डाल रहे हो स्ट्रॉन्ग एसिड, हो सकता है कि नहीं, उल्टा भी तो हो सकता है, बोलो बेटा। इसलिए इसका पीएच रेंज होता है, प्लीज ध्यान समझिएगा, न्यूट्रल पॉइंट पे कितना है पीएच, सात, लेकिन एक दो बूंद डालेंगे ना बेस, तभी तो इंडिकेटर अपना कलर चेंज करेगा, तो सात से पीएच आगे बढ़ जाएगा, सात से पीएच आगे बढ़ जाएगा। दूसरा में अगर पहले से हो यहाँ बेस, अब बाहर से हो एसिड, तो न्यूट्रल पॉइंट तो सात पे आया, लेकिन एक दो बूंद जैसी एसिड का डालेंगे सात से क्या हो गया कम, इसलिए इसका पीएच रेंज जो होता है सात से कम, सात से ज्यादा। याद रखने का जुगाड़ बता रहा हूं, सात से चार कम करो तीन, सात में चार ऐड करो तो तीन से ग्यारह, ये ध्यान रखना है, याद रखना है आपको, ठीक है। तीन से ग्यारह, तीन से ग्यारह। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का पीएच रेंज क्या होता है, तीन से ग्यारह, तीन से क्या होता है ग्यारह, तीन से क्या होता है ग्यारह। अब यहां पे लिखेंगे सुटेबल इंडिकेटर, अगर ये चीज ना भी समझा हो बच्चों, खाली ये याद रख लो आप, आपका काम हो जाएगा। सिर्फ ये याद रख लें, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का याद रखने का जुगाड़ है। स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस याद करा रहा हूं। न्यूट्रल पॉइंट कितना हो गया? सात, तो सात से चार कम कर लो, चार बढ़ा दो, ठीक है जी। अब बच्चों जो एसिड बे, जो इस सॉल्यूशन का पीएच रेंज है तीन से ग्यारह, प्लीज अब ये बता रहा हूं सुटेबल इंडिकेटर, ये तो इसका पीएच रेंज है, तो इसके पीएच रेंज को आप ऐसे लिख दो, नंबर सिस्टम समझते होंगे आप, जैसे ये है जीरो तो वन टू थ्री और इधर माइनस में, इसी को बोलते हैं नंबर सिस्टम, ठीक है। तो आप क्या करो, तीन से ग्यारह लिखो जरा, लिख दिया। आपका इंडिकेटर वो होगा जो इसका पीएच, जिसका वर्किंग पीएच इसके बीच लाई करेगा, जिसका वर्किंग पीएच इसके बीच लाई करेगा, और दो ही इंडिकेटर कोर्स में ही है। बोलो। तो अब आप METHYL ORANGE का पीएच रेंज देखिए, 3.2 से 4.5, क्या 3.2 से 4.5 इसके बीच में आ रहा है? बहुत बढ़िया, यानी METHYL ORANGE हम ले सकते हैं, METHYL ORANGE ले सकते हैं कि नहीं ले सकते? क्या इसी के अंदर आ रहा है? phenolphthalein वाला कितना है बोलिए? 8.2 से 10.2, इसी के बीच में आ रहा है, बीच में आ रहा है, इसी के बीच में आ रहा है, चाहे तो लिख सकते हो आप हिंदी में, इसके बीच में आना चाहिए, ठीक। ऐसा नहीं कि कुछ हिस्सा तो यहाँ जा रहा है, कुछ हिस्सा बाहर जा रहा है, ऐसा नहीं, पूरी तरह से कहाँ आना चाहिए, बीच में ही आना चाहिए। तो क्या 8.2 से लेके 10.2 भी इसी में लाई करेगा? तो phenolphthalein भी इसमें यूज कर सकते हैं। यानी स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए कौन सा इंडिकेटर होता है, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते। समझ में आया? अब जो शुरू से चला था कहानी वो यहाँ आके खत्म हुआ है, समझ में आया कि नहीं? पूरी कहानी यहाँ तक लिंक हुआ है, ठीक है जी। लेकिन अगर आप ध्यान से समझो तो आपको मूलतः दो चीजों की आवश्यकता है, इंडिकेटर का पीएच रेंज क्या है, वर्किंग रेंज, और ACID BASE TITRATION के दौरान क्या-क्या पीएच रेंज फ्लक्चुएट कहां से कहां तक होता है, ठीक है ना। तो ये याद रखने का मैं जुगाड़ ही बता दिया आपको कि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का नेचर क्या है, यहाँ न्यूट्रल, तो सात से चार कम कर दो, चार बढ़ा दो, दो ही कोर्स में है। लेकिन अगर मान लो बेटा आपसे पूछे स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए कौन सा सुटेबल इंडिकेटर है from the following, from the, तो आपको कंसेप्ट तो कह रहा है ना वो कि सीखना, तो उसने चार ऑप्शन में इंडिकेटर दिए, बोलो सभी इंडिकेटर के पीएच रेंज उसने लिख दिए थे, क्या कर दिए थे? तो उसको देख लेंगे कि इसके बीच में कौन आ रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं? जो आ रहा होगा वही काम करेगा। समझ में आ गया? तो जो नहीं भी इंडिकेटर कोर्स में होगा तो उस पर क्वेश्चन कैसे वो फ्रेम करेगा, ऑप्शन में उसका वर्किंग रेंज देगा। तो कैसे चेक करते हो मैंने आपको बता दिया। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का आपको याद रखना है, याद रखने का तरीका मैंने बता दिया। स्ट्रॉन्ग एसिड लिखने के बजाय वो एग्जाम्पल लिख सकता है, कोई भी आगे पीछे लिख दे, उससे कोई दिक्कत नहीं है। यहां तक समझ में आ गया? ओके, अब दूसरा आते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस। जैसे मान लो मैंने स्ट्रॉन्ग एसिड HCl लिया, वीक बेस मैंने NH4OH लिया, ठीक है, HCl लिया, NH4OH लिया, तो सॉल्ट क्या बनता है? NH4Cl। क्या बनता है? इसमें स्ट्रॉन्ग वाला कंपोनेंट कौन, एसिड है या बेस है? तो इसका पीएच क्या होगा? सात से कम। इक्विवेलेंस पॉइंट पे क्या होगा? पीएच सात से कम, यानी नेचर कैसा हो गया? एसिडिक, ठीक है ना, सात से कम। बोलो भैया क्या होगा? सात से कम। क्यों होगा? क्योंकि स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट कौन है? एसिड। सॉल्ट क्या बना? NH4Cl, ठीक है। तो कैटायनिक हाइड्रोलिसिस NH4 plus का होगा हाइड्रोलिसिस। यहां तक समझ में आ गया? सात से कम। तो ये थोड़ा सा मैं नीचे लिख रहा हूं, सामने सामने रहेगा, इसलिए इसका पीएच आपको जो रेंज है वो मैं यहां लिख रहा हूं। क्या लिख रहा हूं यहां? पीएच रेंज। इसका पीएच रेंज क्या होता है? पीएच रेंज सात या सात से कम होगा, सात या सात से, तो मैक्सिमम सात ही पकड़ लेंगे, और सात से जो कम, सात से, तो फिर इसमें चार घटा दो। क्या घटा दो? तो तुम्हारा तो मजे आ गया, तीन से सात, ये रहेगा सात से कम मैक्स, चूंकि बाद में हम डालते हैं तो सात पहुंच सकता है, समझ में आएगा नहीं, इसलिए तीन से सात, ठीक है। अब आपको बताना है सुटेबल इंडिकेटर कौन सा रहेगा इसके लिए। इसके बीच में हमारे पास कौन लाई कर रहा है? Methyl orange, क्योंकि इसका पीएच रेंज कितना है methyl orange का? 3.2 से 4.5, जो इसके बीच में लाई कर रहा है, तो सिर्फ यही रहेगा। आगे बात समझ में?
तो स्ट्रॉन्ग एसिड वाला पार्ट हो गया। इधर हम लेते हैं strong weak acid, strong base. Weak acid जैसे मान लीजिए C S three C double O H, strong base जैसे कि एन ए ओ एच, ठीक है। तो इससे स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट कौन है? एन ए ओ एच मतलब बेस है। तो सॉल्यूशन का पीएच इक्विवेलेंस पॉइंट पे क्या रहेगा? सात से ज्यादा। तो पीएच के सामने लिखेंगे ग्रेटर देन सेवन यानी बेसिक, यानी इसका वर्किंग पीएच रेंज क्या होता है, इसका पीएच रेंज क्या होता है? इसका पीएच रेंज होगा सात या सात से ज्यादा, चार ऐड कर दो, वही जुगाड़ है इसका, सात से ग्यारह, ठीक है। बोलो ठीक है। तो अब इस बीच में कौन सा रहेगा सुटेबल इंडिकेटर, क्योंकि 3.2 4.5 ये तो इसके बीच में आएगा नहीं, इसके बीच में क्या आ रहा है? 8.2 से 10.2 हमारा किसका आ रहा है? फिनोल्फथलीन का आ रहा है। तो ये हो गया इसका इंडिकेटर। तो फिर से स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के लिए कौन सा इंडिकेटर? दोनों, ठीक है। हमें दो ही पढ़ना है इसलिए वही दो डिस्कस हो रहा है, कोई और होगा तो उसका हमें दिया रहेगा पीएच, ठीक है ना। वर्किंग पीएच रेंज इंडिकेटर के लिए शब्द यूज हो रहा है वर्किंग पीएच रेंज, और इनके लिए सीधे हम बोल रहे हैं पीएच रेंज, दोनों बातें अलग है, ठीक है ना। वर्किंग पीएच रेंज, टाइट्रेशन वाले जो पीएच है रेंज उसके कहाँ आने चाहिए? बीच में। इंडिकेटर का पीएच रेंज कहाँ होना चाहिए? बीच में, इनके बीच में। ऐसा नहीं करना है कि इसके बीच में इसको ढूंढना है, समझ में आया कि नहीं? ऐसा नहीं करना है कि आ-, इसके बीच में इसको ढूंढना है, इसके बीच में इन इंडिकेटर को ढूंढना है, समझ में आया कि नहीं? नहीं तो उल्टा करोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। हाँ जी, वीक एसिड और वीक बेस। अब फोर्थ केस यही बचा, जैसे C S three C double O H, भाई वीक एसिड और वीक बेस तो तुम पहचान लेते हो कि नहीं पहचान लेते? आयनिक इक्विलिब्रियम तो बढ़ाएगा बहुत सारा। हम एक एग्जाम्पल लिख रहे हैं, जरूरी थोड़ी ये एग्जाम्पल लिखा रहेगा, कोई सा वीक एसिड कोई सा वीक बेस, ठीक है। तो इस केस में इसका वीक एसिड वीक बेस का नेचर क्या होता है? क्या आप वीक एसिड वीक बेस से बनने वाले सॉल्ट बोले तो C S three C double O N H four plus, इस सॉल्ट का पीएच का फॉर्मूला क्या होता है? इस वाले सॉल्ट का पीएच का फॉर्मूला क्या होता है? सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में पढ़े थे, seven plus half P K A minus P K B, ऐसा पढ़े थे कि नहीं? तो यानी इसका पीएच पूरी तरह से इस पे डिपेंड कर रहा है, सात से ज्यादा भी हो सकता है, सात से और सात भी हो सकता है। यानी इस वाले का पीएच क्या हो सकता है बच्चों? सात भी हो सकता है, ग्रेटर देन सात भी हो सकता है, लेस देन सेवन भी हो सकता है। ठीक है, बोलिए। तो इसके लिए सुटेबल इंडिकेटर नहीं है, क्योंकि ये सात से थोड़ा ज्यादा, ज्यादा मतलब क्या, बहुत ज्यादा नहीं होता है, क्योंकि ये वीक एसिड वीक बेस वाला है, ठीक है ना। तो सात से थोड़ा ज्यादा, सात से थोड़ा कम, तो सात से थोड़ा ही ज्यादा होगा क्योंकि वीक एसिड वीक बेस वाला है, हाँ या ना बोलो। तो सात से थोड़ा ज्यादा, सात से थोड़ा कम, तो इसका जो पीएच रेंज होता है सात से थोड़ा ज्यादा, सात से थोड़ा, यहाँ चार का जुगाड़ नहीं है, समझ में आया कि नहीं? 6.5 से 7.5 के बीच होता है। ये लाइन समझ में आया? 6.5 से 6.5 से 7.5 के बीच। अब आप देखो क्या इसके बीच में METHYL ORANGE आ रहा है? METHYL ORANGE के पीएच रेंज बताओ जरा, 3.2 से 4 पॉइंट, बोलते बोलते याद होगा, समझ आएगा? 3.2 से 4.5, ये इस बीच में नहीं लाई कर रहा, तो METHYL ORANGE जो है हम नहीं ले सकते। Phenolphthalein का कितना है? 8.2 से 10.2, ये भी इसके बीच में नहीं लाई कर रहा है phenolphthalein, है ना, तो ये भी हम नहीं ले सकते। सो नो सुटेबल इंडिकेटर। तो कौन सा टाइप ऑफ टाइट्रेशन है जिसके लिए कोई सुटेबल इंडिकेटर नहीं है? तो आंसर क्या है? वीक एसिड। ये सब समझो एक एक क्वेश्चन है ये एमसीक्यू, समझ में आएगा नहीं? और क-, कौन सा है जिसमें कि हम METHYL ORANGE और phenolphthalein दोनों ले सकते हैं? तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, ठीक है। और एक हमारा जो है स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस और वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, उसका आपको खाली ध्यान रखना है। समझ में आया? वो भी देखो कैसे टैकल किया हमने, कैसे टैकल करा। देखो बच्चों, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस कैसे टैकल किया, इसमें स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट पकड़ लो, कौन है? बेस। तो पीएच क्या होगा? सात से ज्यादा, तो इसका पीएच रेंज सात से ज्यादा लिख दो, सात से लेके चार ऐड करेंगे तो ग्यारह। अब तुम्हारे इंडिकेटर ढूंढ लो, तो इंडिकेटर ढूंढे कौन सा? या तो हम रटे रहे कि इस वाले में ये होता है, उस वाले में वो होता है, या दूसरा तरीका क्या है, हम भूल भाल गए हैं, है कि नहीं? तो इसमें कौन है स्ट्रॉन्ग बेस, तो सात से क्या होगा? ग्यारह। तो इसके बीच हमारा इंडिकेटर सेलेक्ट करना है, तो इंडिकेटर का वर्किंग पीएच रेंज याद होना चाहिए, तभी तो हम अगर भूल गए हैं तो कंसेप्ट से कर लेंगे। मेरी बात समझ में आ गई? ये काम पांच मिनट का वैसे था, अगर मैं टेबल बना देता, लिख देता, इस वाले में ये होता है, इस वाले में ये होता है, रट लेना, तो ऐसा लगता है कि तुम प्रैक्टिकल तो किए ही नहीं। ये पूरा प्रैक्टिकल करा दिया एक तरह से। यहां तक आगे समझ में? चलिए तो नेक्स्ट लिखेंगे रिडॉक्स टाइट्रेशन।
Redox titration. अब रिडॉक्स टाइट्रेशन में पहला जो हम पढ़ेंगे वो है oxalic acid versus KMnO4। Oxalic acid versus KMnO4। कुछ कुछ नोट करके पॉइंट लिखना है। KMnO4 हमारा क्या है? Oxidising agent. कौन से मीडियम में? एसिडिक में भी होता है, बेसिक में भी होता है, न्यूट्रल में भी होता है, ठीक है। और स्ट्रांगली बेसिक, एक्चुअली न्यूट्रल का मतलब एक तरह से फेंटली बेसिक होता है। क्या होता है? फेंटली बेसिक, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में, आम बोलचाल की भाषा से मतलब एग्जाम का जो भाषा है उसे बेसिक ही बोला जाता है। क्या बोला जाता है? और स्ट्रांगली बेसिक अलग केस है, बताया था आपको। एसिडिक वाले में क्या होता है कि MnO4 minus से चेंज होता है Mn plus two, और स्ट्रांगली बेसिक वाले में क्या होता है MnO4 minus से चेंज होता है MnO4 two minus, सही है। और न्यूट्रल वाले में क्या होता है MnO4 minus, मैंने रिडॉक्स में बताया हुआ है, उससे किसमें चेंज होता है MnO2, ठीक है। यूजुअली इसका जो टाइट्रेशन कराया जाता है ऑक्सैलिक एसिड का, वो एसिडिक मीडियम में ही कराया जाता है। करा तो सकते हैं किसी में भी, बट कराया किसमें जाता है? Acidic. So practically we do titration, कौन सा टाइट्रेशन? एबव टाइट्रेशन की बात हो रही है, इन एसिडिक मीडियम। कौन सा मीडियम? Acidic medium. अब सवाल आता है कि एसिडिक मीडियम, एसिडिक मीडियम के लिए कौन सा कंपाउंड लेते हैं? To provide acidic medium, acidic medium we use dilute H2SO4। अब इस पे सवाल क्या आया कि कंसंट्रेटेड H2SO4 क्यों नहीं यूज करते? एक सवाल यहाँ बन रहा है। HCl क्यों नहीं यूज करते हैं? HNO3 use क्यों नहीं करते? ठीक है, तो KMnO4 का फंक्शन क्या है पहले इसको समझते हैं। तो KMnO4 क्या करता है एसिडिक मीडियम में? बोलो जी, एसिडिक मीडियम में खुद किसमें चेंज होता है? Mn plus two. कौन से मीडियम में चेंज होता है? एसिडिक। इसको पहले बैलेंस करता हूँ। Mn का Mn है बैलेंस, चार ऑक्सीजन को मैंने बैलेंस कर दिया चार H2O की मदद से। H बताइए कितना है? फोर टू जा एट, तो फोर टू जा एट है, ठीक तो है, मैंगनीज मैंने बैलेंस कर दिया ना, और ऑक्सीजन है यहाँ चार, तो चार चार दूना आठ हो गया ना, तो एट एच प्लस लिख दिया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, चार्ज बैलेंस करना है। क्या बैलेंस करना है, चार्ज। तो इधर कितने हैं, सेवन प्लस, इधर कितने हैं, दो प्लस, तो सेवन प्लस है उधर और इधर है दो प्लस, तो अपने को पाँच इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड कर देना। समझ में आ गया। और OXALIC ACID को हम उसका आयनिक इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, कौन सा इक्वेशन लिख रहा हूं, आयनिक। जो लिया तो गया है H two C two O four dot twice H dot twice H, but law of equivalence हम किसी पे भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ कौन सा इक्वेशन लिख रहे हैं, आयनिक। तो ये चेंज होगा CO2 में, किसमें चेंज होगा, सी। यहाँ कार्बन जो है ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री से कहाँ चेंज होता है, प्लस फोर। यहाँ प्लस सेवन से कहाँ चेंज होता है, प्लस टू। तो एन फैक्टर ये पाँच है, ठीक है। यहाँ कार्बन को बैलेंस सबसे पहले कर रहा हूं, कर दिया बैलेंस, दो लगा दिया, कार्बन हो गया बैलेंस। ऑक्सीजन चार ऑलरेडी बैलेंस है, सिर्फ क्या बैलेंस नहीं है, चार्ज। ये तो मैंने ऑक्सीडेशन स्टेट लिखे हैं, it is not charge. Charge है दो माइनस, तो दो माइनस मैंने यहाँ बैलेंस किए। तो आप इसको बैलेंस करके चाहें तो लिख सकते हैं, दो इसमें गुना कर देंगे ये वाले इलेक्ट्रॉन, और इस वाले में फाइव गुना कर देंगे ये वाले इलेक्ट्रॉन, तो हम बैलेंस करके इसको लिख सकते हैं। तो जब दो से गुना किए तो क्या हो गया, two M N O four minus, और ये फाइव से गुना हुआ तो five C two O four two negative, और एच प्लस कितना आया, सिक्सटीन एच प्लस, और ये हो गया two M N two plus, ठीक है, two M N two plus and ten C O two, ten C O two and eight H two. ये सारी चीजें मैं इसलिए कवर कर रहा हूं क्योंकि मान लो इन सब के कोफिशिएंट वगैरह के क्वेश्चन आ गए जो कि ऑलरेडी हम रिडॉक्स में क्या है कवर कर चुके हैं, ऑलरेडी रिडॉक्स में क्या है कवर कर चुके हैं, बट मैं जब, जब जो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ उसको पूरा ही है अच्छे से ही बता रहा हूँ, ठीक है। At equivalence point, at equivalence point number of gram equivalent of, number of gram equivalent of oxalic acid, oxalic acid बराबर होगा number of gram equivalent of KMnO4। बोलो भैया सही है?
और ग्राम इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ मोल्स गुना N factor. Number of moles गुना, तो नंबर ऑफ मोल्स को हम लिखते हैं मोलारिटी, क्या लिखते हैं? Into volume, molarity into litre में, ठीक है। इधर अगर मैं लीटर में लूँगा तो उधर भी लीटर में रखूँगा, इधर एमएल में रखूँगा तो उधर भी एमएल में रख लूँगा, तो रिलेशन बना रहे हैं, ठीक है ना। बोलो जी। तो ये मोलारिटी लिखा, क्या लिखा? वॉल्यूम, क्या आ गया? नंबर ऑफ मोल्स। किसका आ गया number of moles? Oxalic acid का, ठीक है जी। बोलो, इधर वन वन कर देता हूँ, ठीक है। और ये तो मोल आ गया, इनटू क्या करेंगे? एन फैक्टर, इनटू क्या करेंगे? एन। तो ऑक्सैलिक एसिड का एन फैक्टर होता है पर मोल कितना इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है, दो, तो दो ही है, एक तरीका। दूसरा तरीका है प्लस थ्री से प्लस फोर, कितना का चेंज? एक। इनटू ऑक्सैलिक एसिड में कितने कार्बन है? दो, एक गुना दो यानी कि दो, ये पढ़ाया हुआ रिडॉक्स में, ठीक है। तो इसका एन फैक्टर है दो, ये मैंने क्या लिखा है? एन फैक्टर। इधर वाला क्या लिख रहा हूं? ऑक्सैलिक एसिड का। समझ में आ रहा है? अब मैं ये कह रहा हूं कि ऑक्सैलिक एसिड का सपोज मोलारिटी निकालना ही हो, पता ही ना हो, तो इसके क्वेश्चन में मास दिए होंगे, क्या दिए होंगे? ठीक, मोल दिए होंगे तो बहुत सिंपल है, mole upon volume of solution. Mass दिए होंगे तो क्या करोगे? मास अपॉन, पहले तो मोल निकालोगे, मास अपॉन मोलर मास। तो ऑक्सैलिक एसिड का मोलर मास लिखोगे 126, ये ध्यान रखना है, कितना रखोगे? हाँ, क्योंकि वो दो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है। इधर मैं लिख भी देता हूं, molar mass of hydrated oxalic acid H two C two O four dot twice H two, तो कितना आएगा? 126। और इधर ही ये फॉर्मूला लगाते हैं तो मोलारिटी इनटू वॉल्यूम, इधर वाले का टू टू कर देता हूं, तो ये हो गया number of moles of what? K M N O four into N factor. K M N O four का एन फैक्टर कितना होता है? फाइव। सात से दो कितने का चेंज आया? पांच। और मैग्नीज तो यहाँ वन ही है तो पांच ही रह गया, इंटू फाइव। ये क्या लिखा है? एन फैक्टर। तो इसमें क्या होता है, सारी चीजें दी होती है, कोई एक चीज नहीं दिया होता है। जनरली जो लैब में हम करते हैं वो इसी का मोलारिटी नहीं दिया रहता है, KMnO4 का मोलारिटी दिया हुआ नहीं रहता है। बाकी इस, ये हम ऑक्सैलिक एसिड का स्टैंडर्ड सॉल्यूशन प्रिपेयर करते हैं। क्या प्रिपेयर करते हैं?
स्टैंडर्ड सॉल्यूशन प्रिपेयर करते हैं। क्या प्रिपेयर करते हैं? स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। तो ऑक्सैलिक एसिड का सब चीज अपने को पता रहता है, सब चीज अपने को पता रहता है। और ये ब्यूरेट से KMnO4 डालते हैं। किसे डालते हैं? किसे डालते हैं? ब्यूरेट से। सुनिए अगला, किससे डालते हैं? ब्यूरेट से। ब्यूरेट कभी आप देखोगे ना तो बहुत पतली सी और लेंथ उसका काफी बड़ा होता है। सो, इस एक्सपेरिमेंट को करने वक्त हम क्या करते हैं, ब्यूरेट को KMnO4 से पूरा भर लेते हैं, मतलब एक मार्क तक, सर्टेन मार्क तक, जहां पे अपना आई लेवल तक भर लेते हैं एक्चुअली, ठीक है ना, आई लेवल तक क्या करते हैं, भर लेते हैं, ठीक। और उसकी रीडिंग नोट कर लिया। क्या कर लिया बोलो, क्या कर लिया बोलो? रीडिंग नोट कर लिया। बोलो क्या कर लिया नोट? रीडिंग। रीडिंग नोट कर लिया, यानी आपने रीडिंग नोट किया है शुरू में। ये है कलरलेस, मेरे साथ बोलिए, ऑक्सैलिक एसिड क्या है? कलरलेस। CO2 क्या है? कलरलेस। लेकिन इसका कलर क्या है? Purple colour. आप पता चला मैं ग्रीन से लिखा तो ग्रीन समझ जियो। कौन से कलर का है? पर्पल। चलो कोई नहीं, मैं व्हाइट से लिख रहा हूं, पर्पल कलर या वायोलेट होता है, डार्क वायलेट। अगर इसके क्रिस्टल देखेंगे ना तो ब्लैकिश जैसा दिखता है, मतलब इतना डार्क वायोलेट होता है कि दिखता है ब्लैक जैसा। तो जब हम इसके सॉल्यूशन तैयार करेंगे तो वायलेट से किधर चेंज होता है? पर्पल की तरफ। तो इसका सॉल्यूशन होता है वो कैसा होता है? पर्पल कलर का। यहां तक समझ में आया? बट वायलेट भी लिखा है तो चलेगा, हो सकता है कंसंट्रेटेड हो सॉल्यूशन, है कि नहीं? मेरी बात समझ में आ रही क्या? तो पर्पल या वायलेट, ठीक है। और ये है कलरलेस। क्या है? कलरलेस। ये क्या है? कलरलेस। सुनिएगा ध्यान से, एंड पॉइंट जब आएगा कैसे पता चलेगा कि एंड पॉइंट आ गया? कैसे पता चलेगा कि एंड पॉइंट आ गया? सुनना है ध्यान से बच्चों, सुनना है ध्यान से, यहां तक सबने उतार लिया है। हमारे पास है कोनिकल फ्लास्क, जिसमें हमने क्या लिया हुआ है? ऑक्सैलिक एसिड स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। तो इसका अपने को मोलारिटी पता है, वॉल्यूम पता है, पता है, एन फैक्टर भी, एन फैक्टर तो दोनों का ही पता है। ब्यूरेट से इसमें हम ऐड करने वाले हैं KMnO4, ठीक है ना। यहाँ पे इसमें ब्यूरेट में नोजल लगा होता है जिसको हम लूज करते हैं, ठीक है। या एक तरीका और होता है इसके अंदर, ऊपर वाले टिप को, ऊपर वाले टिप को अंगूठे से दबा दीजिए। सबसे पहले क्या करते हैं, इसमें थोड़ा सा KMnO4 डाल करके और उसको रिंज कर लेते हैं, धो लेते हैं, ताकि जो बीच में एयर ट्रैप है वो सब खत्म हो जाए, ठीक। और चूंकि एक बार हमने वॉश कर लिया तो उस ट्यूब के ग्लास में जितना चिपकना होगा वो चिपक गया होगा, समझ में आया कि नहीं? अब हमारा मेजरमेंट में एरर नहीं आने के चांस कम हो जाएंगे। तो एक बार क्या करते हैं, KMnO4 से ही रिंज कर लिया, धो लिया, ठीक है। उसके बाद नीचे से अंगूठा लगा लीजिए, क्या लगा लीजिए, धोते के बाद। उसके बाद ऊपर से क्या करिए, KMnO4 भर लीजिए। देखो भर लिया ना, बोलो भर लिया ना।
तो जो भी एयर होगा भी, अगर भाई रिंज किया तो क्या एयर नहीं है? अभी भी एयर है। तो तुमने नीचे से अंगूठा दबा दिए, ऊपर से भर रहे हो तो जो भी एयर होगा कहाँ होगा? KMnO4 के सॉल्यूशन के बीच में क्या वो एयर ऊपर चला गया, उस हाइट के ऊपर चला गया, ऊपर चला गया, ठीक है कि नहीं? बोलो भैया। अब ऊपर वाले को अंगूठे से दबा दीजिए और हल्का सा लूज कर दीजिए, नीचे वाला अंगूठा हटा दीजिए, थोड़ा सा इसको गिरा देते हैं, जिससे क्या होता है एयर सारा खत्म। एयर क्यों निकालना आवश्यक है? क्योंकि एयर O2 भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, थोड़ा बहुत ऑक्सीडेशन प्रक्रिया में वही अगर भाग ले लिया तो अपना एयर आ, एरर आ सकता है। समझ में आया कि नहीं? उसके बाद यहाँ तक समझ में आ गया, यहाँ तक समझ में आ गया पूरा। हम चाह रहे हैं ना कि तुम्हें ऐसा लगे कि यहीं पे कर ही रहे, यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद क्या करते हैं बच्चों, ऊपर नीचे वाला अंगूठा हटा दिया, ठीक है ना। और अगर आपको अंदाज नहीं है तो वो गॉज वाला सिस्टम है, धीरे धीरे गिराइए, ठीक है। जनरली तो ऐसे ही कर लेते हैं। तो ऐसे ड्रॉप बाय ड्रॉप डालेंगे डालेंगे तो पर्पल कलर धीरे धीरे किसमें चेंज होगा? कलरलेस में, कलरलेस। लेकिन पर्पल कलर जब कलरलेस में चेंज होगा, हमारी आँखें एक वक्त ऐसा आएगा कि कलरलेस एग्जैक्टली और उसके बिफोर वाले सीन में वो कंफ्यूज रहेगा कि अभी आया कि नहीं आया। अरे बोलो। इसीलिए मैंने आपको बताया कि ऊपर से जो चीज डालते हैं उसका एक दो बूंद एक्स्ट्रा डालते हैं, तो जैसी एक्स्ट्रा डालोगे तो धीरे धीरे तो पर्पल से वो धीरे धीरे किसमें चेंज हो रहा था? कलरलेस, वापिस आ जाएगा पर्पल। क्यों आया वापिस पर्पल? क्योंकि जब सारा OXALIC ACID हो गया CO2 में चेंज, बोलो CO2 में, इसका मतलब हमने जितना डालते गए KMnO4 वो खर्च होता गया, खर्च होता गया, पर्पल से कलरलेस होता गया, पर्पल से कलरलेस होता गया, ठीक। और जैसे ही पर्पल ही वापस दिखाई दे दिया, कलरलेस से ठीक बाद जब मैं एक दो बूंद डाला तो पर्पल ही दिखाई दे दिया, यानी अंदर OXALIC ACID है नहीं, है नहीं। इसीलिए KMnO4 को बोलते हैं सेल्फ इंडिकेटर। क्या बोलते हैं? इसमें कोई अलग इंडिकेटर डालने की आवश्यकता नहीं है। समझ में आएगी नहीं? इसको क्या बोलते हैं? Self indicator. यहां तक आया समझ में? हाँ जी, ये रिलेशन समझ में आ गया आपको। अच्छा, ये मैं समझा रहा था, शुरुआत में हमने रीडिंग ले ली जब हमने एक बूंद भी नहीं डाली, तो हमारा ब्यूरेट का रीडिंग है सपोज एक्स, कितना है, और जब हम ड्रॉप बाय ड्रॉप डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, तो देखिएगा हाइट घटता जा रहा है। शुरू में कितना है रीडिंग यहाँ तक, शुरू में रीडिंग कितना है ब्यूरेट के अंदर कैलिब्रेशन नीचे से one M L two M L नीचे से लेके ऊपर तक रहता है, ठीक है ना। तो शुरुआत में यहाँ तक है एक्स एम एल, कितना है एक्स एम एल। उसके बाद जैसी एक समय आया कि कलर चेंज हुआ, कलरलेस हो गया, क्या हो गया, तो ये चीज जब मैं डालते जा रहा हूं तो इसकी हाइट तो कमती जा रही है ना, कमती जा रही है, बोलो मैं मूवमेंट दिखा रहा हूं हाथ का, कमती जा रही है, कमती जा रही है, कमती जा रही है, कलरलेस आया। हमें कैसे पता चला कि यही एग्जैक्टली कलरलेस है? जब तुरंत वापस क्या दिख जाए, पर्पल। अब थोड़ा बहुत एरर तो चलता है, समझ में आया? यही काम तीन चार बार करते फिर एवरेज ले लेते। तो मान लीजिए यहाँ पे वापस हमको पर्पल दिखाई दे दिया, तो ये वॉल्यूम कितना हुआ, वाई। पहले यहाँ से यहाँ कितना था बच्चों, एक्स। पहले यहाँ से यहाँ कितना था बच्चों, एक्स। तो खर्चा कितना हुआ? तो हो सकता है, मैं ये सब क्यों समझा रहा हूं, ये इसलिए समझा रहा हूं कि अगर भाई मेरे रेडीमेड सारे वॉल्यूम दिए हो फिर तो रख देंगे, आंसर आ जाएगा। लेकिन आपको ऐसा भी तो हो सकता है कि एग्जैक्ट प्रैक्टिकल वाला ही डेटा चिपका दे कि इनिशियल रीडिंग इतना था KMnO4 का, समझ में आया कि नहीं, फाइनल रीडिंग इतना है, तो जो V2 use करेंगे कितना यूज करेंगे, x माइनस वाई। क्या यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे, हाँ, तो ये V2 एक्चुअली क्या यूज करेंगे, x माइनस वाई। X क्या है, इनिशियल वॉल्यूम, इनिशियल वॉल्यूम, और y क्या है, volume at equivalence point. Equivalence point आपको समझा ही रखा है मैंने, समझ में आया कि नहीं? तो दोनों का डिफरेंस उतना ही वॉल्यूम हमारा क्या हुआ है, कंज्यूम। समझ में आ गया क्या? अब एक दो पॉइंट लिखना है इसके अंदर। KMnO4 act as a self indicator, ठीक है। जब ऑक्सैलिक एसिड, जब ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सीडाइज होगा बच्चों, जब ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सीडाइज हो रहा है, किसमें ऑक्सीडाइज हो रहा है, CO2 में। तो CO2 में होने का मतलब ये बॉन्ड तो टूट रहा है ना, तब ना दो टुकड़े मिल रहे हैं कार्बन के, CO2 CO2। अरे टूट रहा है नहीं टूट रहा है, तो क्या फ्री में टूट जाएगा? इसलिए ऑक्सैलिक एसिड वाली जो रिएक्शन है टाइट्रेशन, ये 50 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर करते हैं और इसको गर्म करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, हीटिंग इज रिक्वायर्ड। लेकिन जब हम मोहर साल्ट के साथ रिएक्शन करेंगे KMnO4 का, तो रूम टेम्परेचर पे ही हो जाता है, बहुत फास्ट रिएक्शन होता है। क्या होता है, फास्ट। तो heating of oxalic acid is required. Reaction generally 50 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। For acidic medium, for acidic medium a concentrated H2SO4 is not use.
क्या है कारण बच्चों, इसका कारण क्या है? दो कारण है। हम डीएफ ब्लॉक में पढ़ेंगे एक रिएक्शन कि अगर आप KMnO4 को एसिडिक मीडियम में हीट करते हो, किसमें, तो ये Mn2O7 में चेंज हो जाता है, ग्रीन कलर का ऑयली लिक्विड बनता है। एक कारण तो ये है। दूसरा कारण है कि कंसंट्रेटेड H2SO4 also oxidising agent, तो ये कंसंट्रेटेड जो है हमारा H2SO4, वो इसको ऑक्सीडाइज कर सकता है CO में और CO2 में, CO में और CO2 में। इसलिए H2SO4 कंसंट्रेटेड यूज नहीं करते हैं टू प्रोवाइड एसिडिक मीडियम। मैं पूरा एक एक बात करा दे रहा हूं प्रैक्टिकल का, समझ में आया? ये सब क्वेश्चन वाइवा में आते हैं, यही तो यहाँ असर्शन रीजन में बनेगा क्वेश्चन, यही सबसे असर्शन रीजन के क्वेश्चन बनेंगे, समझ गए? और बी पार्ट, आप HCl is not use, HCl क्यों नहीं यूज करते हैं? क्योंकि HCl को KMnO4 क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा Cl2 में, इसलिए हम HCl यूज किए मीडियम प्रोवाइड करने के लिए और वो खुदे रिएक्ट कर गया। हम्म, आपके घर में कोई गेस्ट आया तो आपने किसी बच्चे को बोला कि जाओ भैया उनको जरा चाय वाय पिला दो, और चाय दिया ट्रे में और खुदे चाय पी गया वो। तो ऐ- <laughs> तो <clears throat> मतलब मीडियम वैसा होना चाहिए, वो मीडियम प्रोवाइड करने का वही चीज लेंगे जो खुद रिएक्शन नहीं करना चाहिए, सही है ना? <laughs> ऐसी मजाक कर रहे हैं। सी में देखिए HNO3 is also not use, HNO3 is not use. कारण क्या है? Because HNO3 is a, is a oxidising agent. तो सबके कारण आपको बता दिए, ठीक है। हीट क्यों करते हैं ये भी बता दिया, आई बात समझ में? इक्विवेलेंस पॉइंट का एंड पॉइंट कब आएगा? जब कलरलेस से वापस पर्पल कलर अपीयर होगा, ठीक है। पर्पल कलर या पिंक जैसा अपीयर होता है जब इतना सारा डाल देते हैं ना, तो पर्पल कलर थोड़ा धीरे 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 डाइल्यूट होते होते थोड़ा फीका हो जाता है, ठीक है। At end point, end point equivalence point के बाद आता है, ये बात आपको समझा दिया था। एट एंड पॉइंट मतलब आफ्टर इक्विवेलेंस पॉइंट।
मैं आपके सामने बहुत सारा, बच्चों ध्यान सुनेगा, बहुत सारा वाटर लिया और उसमें एक दो बूंद पर्पल कलर के डाल दिए। अब बताओ कैसा कलर दिखेगा? क्योंकि बहुत सारा आपने वाटर लिया और उसमें डाला पर्पल कलर का सोल्यूशन ही डाला है, तो उतना सारा पानी जो पहले से है वो उस पर्पल कलर का स्वागत नहीं करेगा, डाइल्यूट करेगा ना जी उसको, तो उतना पर्पल दिखेगा नहीं ना दिखेगा। तो इक्विवेलेंस पॉइंट पे क्या हो चुका है? कलरलेस। क्या हो चुका है? तो इसलिए एक दो बूंद जब डाला तो था तो पर्पल ही डाला, लेकिन थोड़ा पिंक जैसा दिखता है। समझ में आया कि नहीं? तो पर्पल और पिंक वो तो अंदाज से किसी ने ज्यादा डाल दिया, तो इसलिए ठीक है ना, मतलब बुक में यही लिखा रहता है, और जब प्रैक्टिकल करते हैं तो डिपेंड करता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं डाल दिया आपने। ये आ गया समझ में? इसे लिखो जरा, बस ये अगला छोटा ही है उसे भी कवर कर लेता हूं। दूसरा रिडॉक्स टाइट्रेशन है मोहर सॉल्ट, ये इजी है, वर्सेस KMnO4। बच्चों यहाँ सिर्फ हमने टाइट्रेशन वाला पार्ट डाला है, मोहर सॉल्ट का जो प्रिपरेशन है, क्या चीज, वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में हम पढ़ेंगे। किसमें पढ़ेंगे? कोऑर्डिनेशन। वैसे मोहर सॉल्ट क्या होता है? FeSO4 अमोनियम सल्फेट और सिक्स एच टू। प्लीज ध्यान समझ लो, इसका प्रिपरेशन भी इजी है, समझाई देता हूं। जब हम one is to one ratio, यानी एक मोल इसके एक मोल इसके, ठीक है, आप बताओ आप कितना मोहर सॉल्ट बनाना चाहते हो? इतना बड़ा क्रिस्टल बनाना चाहते हो, इतना बड़ा बनाना चाहते हो, या इतना छोटा सा बनाना चाहते हो? जितना ज्यादा आप बनाना चाहते हो आपको उसी रेशियो में टू टू मोल ले लीजिए, थ्री थ्री ले लीजिए, वन वन ले लीजिए, हाफ हाफ ले लीजिए, ratio one is to one होना चाहिए। रेशियो क्या होना चाहिए? सॉल्ट ब्रिज में दोनों ही सॉल्ट के component one is to one ratio में ही रहते हैं। किसमें रहते हैं? ठीक है, जैसे वन मोल तो वन मोल तो वन मोल से इसका मास पता चल जाएगा कि नहीं, इसका मास पता चल जाएगा कि नहीं, तो मास को हम वेट कर लेंगे ना और उसी रेशियो में ले लेंगे। मास वन इज टू वन नहीं, मोल वन इज टू वन। समझ में आ गया? और पहले से आपने इसमें इसका प्रिपरेशन भी समझाता हूं। पहले से आप वाटर लीजिए, उसमें FeSO4 डालिए और अमोनियम सल्फेट डालिए, क्लियर? तो आप सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाइए। क्या बनाइए?
बोलो क्या बनाइए? उसके बाद इसको हीट करिए। क्या करिए? हीट। सारा पानी उड़ा दीजिए, इवोपरेट कर दीजिए। तो जो क्रिस्टल बच गया उसका कंपोजिशन ये है, F E S O four dot N H four twice S O four dot six H two. Solid six क्या है? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। डाले तो थे शुरुआत में छह पानी या बहुत ज्यादा? बहुत ज्यादा, ज्यादा सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाए थे, ठीक है। क्या बनाए थे? चीनी से बनाना है मिश्री, कैसे बनाओगे? पहले पानी में चीनी को क्या करोगे? घोल दोगे, फिर क्या करोगे? पानी उड़ा दोगे, तो चीनी के दाना थोड़ी ना नीचे मिलेंगे, हो सकता है क्रिस्टल मिल जाए, तो ढेला ना मिलेगा बराबर। <laughs> तो मैं वही कह रहा हूं कि पहले से डाला तो ज्यादा है उसके अंदर पानी, लेकिन उसको इवोपरेट कर दिया। क्या कर दिया? ज्यादा डालेंगे तभी तो मिक्स होगा। पहले सैचुरेटेड सॉल्यूशन बना करके क्या करा? उड़ा दिया, उड़ा दिया, तो ये क्रिस्टल बनता है कंपोजिशन। तो कॉपी में मतलब एग्जाम में हम रिएक्शन जब लिखते हैं तो बैलेंस फॉर्म में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं? हाँ, मैं ऐसा नहीं लिखूंगा यहाँ बीस लिखेंगे, यहाँ हम लोग बैलेंस फॉर्म में। पहले से देखिए एक्वस सॉल्यूशन है, क्या है? एक्वस, ठीक है। उसके बाद इसको जो है हम क्या करते हैं? इवोपरेट। ये लाइन समझ में आ गया। तो ये इस Fe2 plus की वजह से ये पूरा मोहर सॉल्ट का जो कलर है due to this Fe2 plus, Fe2 plus का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? थ्री डी सिक्स होगा। तो इसके अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। बोलो भाई, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है तो ये पैरामैग्नेटिक है। क्या चीज है? पैरामैग्नेटिक है, इसलिए ये कलर्ड होता है, लाइट ग्रीन कलर का होता है। कैसा होता है? राइट, लाइट ग्रीन कलर। तो आपको जो क्रिस्टल मिलेगा अपने आप उसका कलर कैसा दिखेगा? Light green. आप समझ जाओगे कि आपका मोहर सॉल्ट बन गया। प्रिपरेशन समझ में आ गया। अब लेकिन हम करने जा रहे हैं इसका टाइट्रेशन। क्या करने जा रहे हैं? टाइट्रेशन। बोलो क्या करने जा रहे हैं? टाइट्रेशन। तो हमारे पास मोहर सॉल्ट का मेनली कौन सा पार्ट है जो KMnO4 से रिएक्शन करता है? Fe2 plus. तो जब टाइट्रेशन करोगे तो वापस आपके पास मोहर सॉल्ट का आपने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन तैयार किया। क्या तैयार किया? यानी इसका एक्वा सॉल्यूशन तैयार कर लिया। तो ये सब आयोनाइज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? तो उसमें मेनली रिएक्शन किसकी है? Fe2 plus की। ये किस कलर का है बोलो? ग्रीन कलर का, ठीक है ना। और इसकी रिएक्शन किससे होने वाली है? KMnO4 से। कौन से मीडियम में कराते हैं रिएक्शन? एसिडिक मीडियम। तो यहां मैंने H plus लिख दिया, ठीक है, यहां लिख देता हूं, चलेगा। ये कौन से कलर का है? पर्पल। तो ये एसिडिक मीडियम में MnO4 से किसमें जाएगा? Mn plus two में, कलरलेस। कलरलेस या बफ कलर का होता है, तो ऑलमोस्ट कलरलेस जैसा होता है ये, ठीक है।
और इसका MnO4 माइनस तो इसमें लिख गया, फेरस से किसमें चला जाता है? फेरिक। फेरस से किसमें चला जाता है? फेरिक। ठीक है, फेरस से किसमें चला गया? फेरिक। ये वाला रिएक्शन में ऑलरेडी जब आपने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन इसका लिया और OXALIC ACID में जब लिया और इसका लिया, तो OXALIC ACID क्या है? कोवेलेंट कंपाउंड है। कैसा है? उसमें कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, इसलिए टेम्परेचर चाहिए उस केस में कितना? बहुत ज्यादा। OXALIC ACID वाले में एक पॉइंट रह गया, उसमें शुरुआत में रिएक्शन बड़ी स्लो होता है। क्या होता है? स्लो। लेकिन फिर धीरे धीरे स्पीड उस रिएक्शन का रेट बढ़ जाता है। क्यों बढ़ता है? क्योंकि KMnO4 किसमें चेंज हुआ? Mn प्लस टू में। Mn प्लस टू को बोलते हैं मैंगनस। क्या बोलते हैं? तो अगर H2SO4 मीडियम है तो MnSO4 हो गया, मैग्नस सॉल्ट। फिर से बोलिए KMnO4 किसमें चेंज हुआ? मैग्नस या मैग्नस सॉल्ट में। That act as a catalyst, वो कैटलिस्ट का काम करने लगता है। इसलिए शुरुआत में रिएक्शन का रेट क्या रहता है? ऑक्सैलिक वाले में कम, फिर धीरे धीरे रेट क्या होता है? बढ़ने लगता है। अगर आपसे पूछे इसका वजह क्या है, तो जो KMnO4 मैग्नस सॉल्ट में चेंज हुआ, that act as a catalyst. Initially rate slow and after some time rate increases. अच्छा बंद हो गया? नहीं नहीं, वो कुछ टच हो गया। <clears throat> ठीक है, हाँ बस कर रहे छुट्टी भाई। तुम्हें प्रैक्टिकल तुम एक तो किए नहीं और आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं भी बहुत मेहनत करके सोच रहा हूं कि बच्चे को समझ में आ जाए। भाई कोई पहले से पढ़ा रहता है तो उसको समझाना क्या है, आसान है। तो मेरे लिए भी तो चैलेंजिंग टास्क है ना। तो आ, तुम जाने की जिद करोगे तो फिर मैं मुझे लगा कि तुम पढ़ने नहीं चाह रहे। हाँ जी, इस वाले में ऑलरेडी आयनिक फॉर्म में है। किस फॉर्म में है? और उसमें OXALIC ACID कोवेलेंट है, तो इसमें रूम टेम्परेचर पे ही रिएक्शन हो जाता है। किस पे हो जाता है? और रेट क्या है इस रिएक्शन का? फास्ट। फेरस से चेंज हो गया फेरिक। समझ में आया? बस इसमें भी वही रिलेशन लगाना है, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस, N1 V1 बराबर N2 V2। N1 समझते हो आप? नॉर्मलिटी, या हम इसको क्या लिख सकते हैं? M1 V1, तो इधर N factor, N factor first वाला, फर्स्ट वाला यानी लेफ्ट साइड में लिख रहा हूं मोहर सॉल्ट। क्या लिख रहा हूं? मोहर सॉल्ट लिख रहा हूं। और राइट साइड लिख रहा हूं KMnO4 का। तो यहां लिख देंगे, बोलो M2 V2 और N factor. What is the N factor of KMnO4? 5 है, और इसका एन फैक्टर 1 है बेटा, क्योंकि फेरस से कहा जा रहा है फेरिक में, फेरस से कहा जा रहा है फेरिक में। छोटे छोटे क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि जब पहली बार इंप्लीमेंट होता है ना कोई भी नया चीज, तो एक ही बार भारी भारी क्वेश्चन नहीं आता है, बेसिक क्वेश्चन आता है। तो ऐसा भी हो सकता है कि मोहर सॉल्ट का आपसे इक्विवेलेंट वेट पूछ ले, तो मोहर सॉल्ट का इक्विवेलेंट वेट पूछेगा तो मोलर मास अपॉन क्या लिख देंगे? 1। अब मोलर मास ऐसा नहीं कि आयरन वाला खाली लिख देंगे, यार रिएक्शन हमने लिखा है आयनिक, बट पूरा मोहर सॉल्ट का क्या लिखेंगे? मोलर मास। समझ में आया? मोहर सॉल्ट ऊपर लिखा है ना, यहां तक समझ में आ गया? तो आज का लेक्चर यही तक रहेगा।